कृपया करके इस वीडियो को आप अकेले में देखें, हेडफोन लगा के देखें, परिवार के साथ बिल्कुल भी ना देखें और टीवी में तो ज़रा भी कनेक्ट ना करें, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे ऐसे प्यारे प्यारे शब्द हैं जो कि मुझे लगता है कि आपके अलावा और किसी को भी नहीं सुनने चाहिए। तो मैं चाहता हूं कि मेरे सब्सक्राइबर्स सुरक्षित रहें, सलामत रहें, ताकि वो आगे भी वीडियो देख सके। इसलिए चलिए हेडफोन डालिए और चुपचाप वीडियो देखिए कोना में जाके। तो दोस्तों, जैसा कि पिछले एपिसोड में हमें दिखाया जाता है, जो रेड होती है उसने उस बंदे को मार दिया होता है और वैसे उसका हाथ नहीं होता है, असल में चैंग का ही हाथ होता है इन सभी चीज़ों के पीछे। उसके बाद वो रेड को बेहोश कर डालता है और किसी सुरक्षित जगह पर लेके जाता है। इधर हमें मास्टर को दिखाया जाता है, क्योंकि मास्टर के मास्टर आ चुके होते हैं तो मास्टर की फटके हाथ में आ गई रहती है, यानी आंट की। और जो मास्टर आए होते हैं वो इन दोनों बंदों को भी लटा देते हैं, क्योंकि इन दोनों बंदों ने ही इनके ऊपर एराई फॉर्मेशन डाल के रखा हुआ था। मास्टर देखने में बहुत तगड़े लग रहे होते हैं, कह रहे होते हैं चिंता मत करो, तुम्हारा मास्टर पर्सनली तुम लोगों को बचाने के लिए आ गया है। आंट उनके सामने झुक के माफी मांग रही होती है और कह रही होती कि मास्टर प्लीज मुझे माफ कर दीजिए, मेरा ध्यान भटक गया था और तीन डिस्पल्स गायब हो गए हैं, मैं उनकी पूरी जिम्मेदारी लेती हूँ, आप मुझे जो भी पनिशमेंट देना चाहेंगे मैं उसे स्वीकार करूंगी, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा करूंगी। लेकिन जब धुआं हटता है तो हम देखते हैं कि ये उनका मास्टर नहीं होता है, ये हमारी आंट का SENIOR BROTHER होते हैं। ये कह रहे होते हैं चिंता मत करो, मास्टर नहीं आए हैं, यहाँ पर मैं तुम्हारा SENIOR BROTHER आ चुका हूँ। देखा तुम्हें कितनी आसानी से मैंने डरा दिया। लेकिन तभी इन्हें किलर इंटेंट महसूस होता है, क्योंकि आंट आती है और इनके मुंह पर एक जोरदार पंच मारती है। ये रोने लगते हैं और कह रहे होते हैं लेकिन तुमने ऐसा क्यों किया, मुझे लगा कि यहाँ पर माहौल कुछ ज्यादा ही सीरियस है तो मैं तुम्हें हंसाने की कोशिश कर रहा था, तुम मेरी जूनियर सिस्टर हो, तुम भूल गई मैंने ही तुम्हें बड़ा किया है, यहाँ तक कि मैंने तुम्हारे डायपर्स भी बदले हैं। अब ये बात सुन के तो उन्हें और भी ज्यादा गुस्सा आता है, क्योंकि डिस्पल्स के सामने बेइज्जती जो हो गई थी तो वो उन्हें पूरा पीटने लगती है और कह रही होती तुम मुझे ऐसे एम्बेरस नहीं कर सकते हो। वो कहते हैं अच्छा ठीक है ठीक है, आज के बाद ऐसा कभी भी नहीं करूंगा। और भी यहाँ पर मास्टर आ चुके होते हैं, जैसा कि आप इन ब्लू वाली मास्टर को देख सकते हैं, ये रेड की मास्टर होती है और जो नीचे आप ये बंदा देख सकते हैं ये उस बंदे का मास्टर होता है जो कि रेड के साथ था, जो मर चुका है। यहाँ पर चैंग के मास्टर भी आ चुके होते हैं, जो कि कह रहे होते हैं कि मेरा चैंग, आखिर मेरा चैंग है कहाँ पर, लेकिन उनके पास कोई जवाब नहीं होता है। वो कह रही होती है कि मैंने आखिरी बार उसे नॉर्थ की तरफ जाते हुए देखा था। मास्टर बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं क्योंकि उन्हें पता था कि ये जंगल बहुत ज़्यादा खतरनाक है। वो कह रहे होते हैं लाइफ और डेथ तो ज़िंदगी का हिस्सा है और ये अनप्रेडिक्टेबल है, कब आ जाए किसी को पता भी नहीं चलती है। लेकिन प्लीज़ मैं अभी भी इमॉर्टल बनने से बहुत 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 ज़्यादा दूर हूँ, मैं खुद यहाँ नॉर्थ कॉन्टिनेंट में फ्रीली नहीं घूम सकता हूँ, प्लीज़ मेरी मदद करो, मेरे डिस्पल को ढूंढ लो, हमारा शिवान पीक हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारा आभारी रहेगा। जो आंट के SENIOR BROTHER रहते हैं वो मास्टर को कह रहे होते हैं कि आपको चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, आखिर हम लोग एक फैमिली तो है, कौन मदद करेगा हमारे अलावा। फिर आंट सभी लोग को बता रही होती है कि जो रेड और उसके साथी होते हैं वो लोग नॉर्थ वेस्ट की तरफ गए हैं। तब ये दोनों जो होते हैं ये दोनों प्लानिंग बना रहे होते हैं कि देखो हम लोग अलग-अलग हिस्सों में बढ़ जाएंगे, पहले कुछ ग्रुप बाहर चल जाएगा जो सेफ रहेगा डिस्पल के लिए, और फिर हम लोग चैंगशोंग को ढूंढने के लिए नॉर्थ की तरफ एक दल जाएगा और फिर एक दल जाएगा नॉर्थ वेस्ट उन दोनों को ढूंढने के लिए। इधर हमें इस सीन को दिखाया जाता है। इस सीन की खास बात यह रहती है कि जरा भाई चांद को तो देखो और चांदी को देखो, क्योंकि सारा बजट इन्होंने चांद में ही लगा दिया है तो पत्थरों पर डिटेलिंग करने का टाइम ही नहीं मिला। हमें उस केव के अंदर दिखाया जाता है जहां पर रेड को अब होश आ चुका होता है।
वो कह रही होती है कि मुझे चोट तो नहीं लगी, सारी इंजरीज ठीक हो गई है, लेकिन पता नहीं मेरा सर इतना ज़्यादा दर्द क्यों कर रहा है और इधर ये चुपचाप बैठा हुआ रहता है। तब वो कहती है, SENIOR BROTHER क्या हम लोग यहीं पर बैठ के इंतज़ार करते रहेंगे? वो कहता है हाँ हम इंतज़ार करेंगे, क्योंकि मैंने सीक्रेट मार्किंग्स लगा दी है 150 किलोमीटर रेडियस के अंदर में, और यहाँ पर एराई भी सेट कर दिया है कि हम लोग इस गुफा के अंदर किसी को ये बात भी नहीं पता चलेगी, तो अभी यहाँ पे रहना ही सबसे ज़्यादा सेफ है। और फिर रेड उससे कुछ कहती है तो चैंग बोल रहा होता है कि हाँ तुमने ये जो बात बोली वो बिल्कुल सही है, क्योंकि सेक्ट को सारी बातों के बारे में पता तो चल ही गया होगा अभी तक, और उन्होंने इमॉर्टल्स को भी भेज दिया होगा, और मेरे हिसाब से वो लोग नॉर्थ कॉन्टिनेंट में आ भी चुके होंगे। अगर हम लोग ज़्यादा चिंता ना करें और पंद्रह हज़ार किलोमीटर दूसरी तरफ जाएँ तो हो सकता है कि हम लोग पहुँच सकते हैं वापस से सुरक्षित, लेकिन बहुत ज़्यादा खतरा है क्योंकि अब ये लोग जंगल के बहुत अंदर वाले हिस्से में जा चुके होते हैं। अब किस तरफ जाएँ किस तरफ ना जाए वही तो दिक्कत वाली बात है। रेड कहती है कि नहीं नहीं मुझे कुछ भी चिंता नहीं हो रही है, आपके साथ हूँ तो मैं ठीक ही हूँ। अब इस चीज़ का तो कोई जवाब नहीं रहता तो ये चुप ही रहता है। और इधर ये शर्मा रही होती है और सोच रही होती पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे कोई मेरे दिल को अंदर से नोच रहा हो और मेरे मन में बहुत अजीब सी फीलिंग उठ रही है। शायद ऐसा इसलिए है क्योंकि बिग ब्रदर ने मुझे दो दो बार बचा लिया है। SENIOR BROTHER क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकती हूँ? वो कहता नहीं मदद तो नहीं चाहिए, बस ऐसे ही रैंडमली अपने स्पिरिट को रिलीज मत करना। और हाँ वो उसके साथी के बारे में बताता है, ये भी बताता है कि सरपेंट को भी उसने मार दिया था चैंग ने, और बाकी सब कहानी बता देता है। ये सोच रही होती है लगता है मैं बिग ब्रदर के ऊपर एक बोझ बनकर रह गई हूँ। अच्छा वैसे सुनो रेड, तुम मेरे ऊपर एक फेवर कर सकती हो क्या? वो तुरंत ही आ जाती है और कह रही होती हाँ हाँ बोलिए बोलिए, क्या फेवर करना है, आप जो कहिएगा मैं वो करने को तैयार हूँ, यहाँ तक कि मैं आपके लिए अपनी जान भी दे सकती हूँ। लेकिन ये कहता है कि नहीं पगली, जान देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, हमें तो जी पे चाहिए। नहीं नहीं भाई, ये बोल रहा होता है कि जब हम लोग सेक्ट वापस लौटेंगे तो वहाँ पर एल्डर्स तुमसे बहुत सारे सवाल जवाब करेंगे, तो मैं ज़्यादा अटेंशन नहीं चाहता हूँ। मैं बस इतना चाहता हूँ कि जब तुम उन्हें सारी कहानी सुना रही हो तो उससे मेरे नाम को दूर रखना और मुझे भी दूर रखना, क्योंकि मेरा कल्टीवेशन लेवल तुम्हें तो पता ही है कि ज़्यादा हाई नहीं है और मैं अर्थ स्केपिंग टेक्निक के अलावा और किसी चीज़ में भी अच्छा नहीं हूँ। और ये बात अगर बाहर निकल गई तो वो लोग मुझ पर ऐसे ही ज़ोर ज़ोर से हंसेंगे। रेड सोच रही होती है कि SENIOR BROTHER कितने अच्छे हैं, वो दूसरे लोगों की मदद करते हैं बिना कुछ रिवॉर्ड भी वो नहीं चाहते हैं, यहाँ तक कि वो थोड़ा सा भी अपने आप को अटेंशन नहीं देना चाहते हैं बाकी लोगों से। ये तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, मुझे नहीं लगता है कि मैं अपनी पूरी ज़िंदगी में भी ये चीज़ कभी अचीव कर पाऊंगी। और फिर चैंग से कहती है कि ठीक है SENIOR BROTHER, मैं समझ गई कि आप मुझसे क्या कहना चाहते हैं। ये सोच रहा होता है आए क्या इसे पता चल गया, नहीं मुझे लगता है कि ये कुछ गलत सोच रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और कहता है ठीक है तब, और मैं आपको बताता हूँ कि आखिर वो क्या सोच रही थी कि चैंग को क्या चाहिए।
फटाफट खोल के देखा, फटाफट खोल के देखा।
मगर बहुत अफसोस की बात होती है, इससे पहले कि कार्यक्रम आगे बढ़ पाता वहां पर आंट आ जाती है और चिल्ला रही होती है कि कहाँ पर हो चैंग तुम। और फिर इन्हें पता चल चुका होता है क्योंकि इसने ट्रेसेस भी छोड़ दिए थे लाइन इस तरफ से, तो अब इन्हें पता चल गया होता है। इधर हम देखते हैं कि मास्टर बहुत ज्यादा गुस्से में रहता है, कह रहा होता है चैंग बो और इधर चैंग बहुत ज़्यादा खुश होता है, सोच रहा होता है कि मास्टर मास्टर वापस आ गए। अब देखना मास्टर मुझे बहुत बुरी तरीके से धोने वाले हैं। ओह, मेरा दिल इतना जोरों से धड़क क्यों रहा है, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि अब मास्टर मुझे वापस से पीटने वाले हैं। मास्टर आते ही उसे देना शुरू कर देते और कह रहे होते, बेवकूफ़, नकारा निकम्बे, नालायक बच्चे कहीं कि आखिर तुम अपने आप को समझते क्या हो? आखिर तुम इतनी खतरनाक जगह पर अकेले क्या करने के लिए गए थे? बेवकूफ़ कहीं कि तुम्हें कौन सा हब चाहिए था जहाँ तुम मांग नहीं सकते थे क्या? तुम तुम आखिर अपने आप को समझते क्या हो? तुम सोल फॉर्मेशन के बस छोटे से रियलम में हो और अपने आप को ढेर बाबा समझने लगे हो। वो उसके कान पकड़ते हैं, बहुत ज़ोर से खींचने लगते हैं, दर्द के मारे इसके आँख से आँसू भी निकल जाता है। मास्टर कह रहे होते तुम्हें पता है, अगर तुम मर जाते तो मैं तुम्हारी बॉडी भी नहीं ढूंढ पाता, क्योंकि मुझे पता भी नहीं है कि तुम कहाँ पर थे। नालायक निकम्बा। लेकिन स्वॉर्ड को ये देख के जरा भी अच्छा नहीं लगता और ये कह रही होती है कि मास्टर, उसमें बिग ब्रदर की कोई भी गलती नहीं है, ये सब मेरी वजह से हुआ है। और यहाँ तक कि SENIOR BROTHER ने तो बहुत बार मेरी जान भी बचाई है, इसमें उनकी कोई भी गलती नहीं है। चैंग पोज मारते हुए कह रहा होता है, मुझे लगता है कि मैं वॉइड रियलम में पहुँच चुका हूँ इस ट्रेनिंग की वजह से। वॉइड रियलम ऊपर वाला रियलम होता है, मास्टर और दोनों इमोशनल हो जाते हैं। मास्टर चैंगशू, नालायक निकम्बे कहीं के, तुम्हें सौ साल हो गया है कल्टीवेशन करते करते और अभी तक तुम बस यहीं तक पहुँचे हो। जरा अपनी छोटी बहन को देखो, वो तुमसे इतनी छोटी है, फिर भी फिर भी वो वॉइड रियलम के फोर्थ स्टेज में पहुँच चुकी है। वो जो बंदा रेड के साथ था जो मर चुका था, उसका मास्टर आ जाता है और पूछता है कि आखिर वो कहाँ पर है। तब रेड बताती है कि वो वो तो मर चुका है और उसे मैंने ही मारा है। इस बात को सुनकर उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है, लेकिन वो थोड़ा शांत रहता है और पूछ रहा होता है क्या तुमने उसे पर्सनली मारा है। वो कहती कि हाँ। तब वो हमला करने जाता है, लेकिन तब तक आंट आके उसे रोक लेती है और कह रही होती जूनियर ब्रदर पहले इसकी बात तो पूरी सुन लो, हो सकता है कि तुमने आधा अधूरा ही सुना हो। तब वो शांत हो जाता है और फिर आंट कह रही होती है रेड अब तुम हमें पूरी कहानी बताओ कि आखिर वहां पर हुआ क्या क्या था। फिर रेड कहानी बताना शुरू करती है और इसी के साथ साथ हमारा एपिसोड भी खत्म हो जाता है। अगर आपको एपिसोड अच्छा लगा तो लाइक कर दें, वीडियो को शेयर जरूर करना, कमेंट भी करना और नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए बाय बाय।